कबसे का बाबू बाबू लगा के रखा है बेग जब से आये हो तब से बाबू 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 हैं हम तुम्हारे पड़ोसी है का हैं तुम हमारे मामा हो अच्छा हमने ना तो तुम्हें देखा है ना तो हमने तुम्हें पैचाना है कैसे हो तुम मामा और वैसे भी हमारे मा जी के कोई भाई नहीं थे समझें तुम कबसे बाबु ए चाप पहले यह बाबु बाबु बोलना मुझे बंद कर दो समझें कि हैं कि का अच्छा मैं जब छोटा था तब ही तुम तुम तुमारे बिजनेस के सिलसिले में लंडन गये थे तो वहीं पे तुम सेटल हो गए और अभी तुम लंडन से यहां आए तीस साल बात अरे वा बड़ी अच्छी बात है लेकिन लगता नहीं तुमें देखकर कि तुम लंडन से आये हो ऐसा लगता है कि तुम किसी पड़ोस की गाउं से आये हो लंडन से जब आते हैं तीस साल बात अब ऐसे बात करते हैं क्या है तुम कैसे बात करते हो बाबु तुम कैसे हो बाबु तुम कैसे हो सब खुशन मंगल तो है ना अगर तुम सच में अगर लंडन से गर आते ना तीस साल बात तुम ऐसे बात नहीं करते हम बहुत अच्छे से जानते तुम कैसे बात करते तुम उससे ऐसे बात करते Hey, how are you? Are you fine? It's a long story. ऐसा कुछ बोलते हमारे सामने का? अच्छा? हाँ, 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 आप ये कहना चाते हो कि तुम लंडन में मतलब 30 साल रहे लेकिन वहां की अंग्रेजी तुम्हें नहीं आती हैं, सिर्फ यहां की लैंग्वेज आती है क्योंकि यहां की लैंग्वेज से तुम्हें प्यार है यह complaint बाशा से तुम्हें प्यार है अच्छा तुम्हें गोश्य मार्थ है तुम्हें यहां की भाशा से प्यार है बहुत अच्छी बात है लेकिन ऐसा तो नहीं हो सकता ना कि लंडन में रहे और तुम्हें इंग्लिश आये ही ना यह देखर यह बेवकुब बनाना काम मेरे सामने मत कीजिए ठीके जो भी काम है फटा-फट बोलगी और यह बाबू-बाबू बोलना पहले बंद कीजिए लंडन से आये हो लंडन में वड़ा पाव मिलता है का वड़ा पाव की चटनी तुमारी धोती पे गिरा है लंडन से आये हो लेंडन में धोती पेंदे है का अच्छा तुम्हें भारतिय संस्कृती पसंद है इसलिए तुम लेंडन में धोती पेंदे थे बहुत अच्छा मजा कर लेते हो तुम है हमारे सर्टे का बेव कुछ लिखा है तुम कोई भी मतलब तुम स्टोरी बनाओगे और हम मानेंगे निकलो निकलो यहां से चल कि बोली ना काम का है तो वह तो कपसे तुम्हें पूछ रहे है तुम्हें का मुछ रहे है का नहीं तुम्हें तो हमसे रिष्टा जो दोडना है का का में बताओ हाँ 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 भाई वो इंडस्ट्री हमारा है बोलो हाँ तो अच्छा आप आये ना लाइन पे आपके बेटे को नौकरी चाहिए इसलिए आप मेरे पास आये का आया अगर आप सिधे सिधे अगर मुझे अगर बोलते कि आपके बेटे को नौकरी चाहिए तो मैं दे देता लेकिन आपने वो जो मामा को जो रिष्टा जो लगाने की जो को ना मुझसे वो आपकी सबसे बड़ी गलती है समझेया आप बाबू बाबू कब से का अच्छा आप उस चीज़ के लिए माफिम आखते हो अच्छा अगर मेरी जगे पर अगर कोई सीधा साधा अगर कोई इंसान अगर हो और अगर आपकी बात अगरो मान लेता तो आप तो उ मैं सही बात कर रहो ना क्यूं एकρείक क्यों अब ही आप आपकी नजरे अब हैं भी आप मुझसे मिला नहीं सकते हैं एक फिल शरम आ रही है है कि मैं लें आपके बेठे को नौकरी decision समझेये आप नहीं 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 कि आपके उपर मुझे घुसा आया है इसी लिए नहीं मेरे पास वेकंसी नहीं है समझे अधा आइंदा से ये सम मत कीजी समझे लंडन से आए